दशेहरा नमस्कार मित्रों आज हम असत्य पर सत्य की विजय और अंधकार पर प्रकाश की विजय के पर्व दशेहरा के बारे में चर्चा करेंगे दशेहरा जिसे हिंदू धर्म में दशेहरा या विजय दश्मी भी कहा जाता है दस सिर्वाले राक्षस राजा रावन पर विश्णु के अवतार राम की विजय का प्रतीक अवकाश है जिसने राम की पत्नी सीता का अपारण कर लिया था त्योहार का नाम संस्कृत शब्द दशा दस और हारा हार से लिया क्या है बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक दशेहरा हिंदू केलेंडर के साथवे महीने अश्विन सितंबर अक्टूबर के दसवे दिन मनाया जाता है जिसमें पूर्णिमा दिखाई देती है इस घटना को उज्वल पकवाना कहा जाता है शुकल पक्ष दशेहरा नौ दिवसिये नवरातरी उच्छव के समापन और दुरगा के दसवे दिन के साथ मेल खाता है पूजा उच्छव कई लोगों के लिए यह दिवाली की तैयारी की शुरुआत का प्रतीक है जो दशेहरे के बीज दिन बाद होती है दशेहरा बड़े उत्साह और धूमधाम से मनाया जाता है उत्तर भारत में इसमें राम लीला राम की जीवन की कहानी का एक भव्य नाट की अभिने शामिल है रावन के पुतले अकसर मेघनाद रावन के पुत्र और कुम्भकर्ण रावन के भाई के पुतलों के साथ पटाखों से भरे जाते हैं और रात में खुले मैदानों में आग लगा दी जाती है दशेहरे का त्योहार अपनी धारना और महत्व में अद्वितीय है महान हिंदु महाकाव्य रामायन के अनुसार भगवान राम ने दस्वे दिन यानि दशेहरे के दिन रावण का वद्ध किया था इसे पाप या अनैतिक्ता पर पुर्णे की विजय कहा जाता है कहा जाता है कि रावण ने राम की पत्नी सीता का अपहरण कर लिया था और वहाँ एक ताना शाह शासक के रूप में भी जाना जाता था रावण के अंत का मतलब बुरी और बुरी आत्मा का अंत था क्योंकि वहाँ भी जन्म से एक राक्षस था पूरे नवरात्री में देश के कई हिस्सों में राम लीला का आयोजन किया जाता है और लोग रामायन पर आधारित नाटक के मंचन का आनंद लेते हैं दशहरे के तियोहार को दुरगा के नाम से भी जाना जाता है पूजा और भारत के पूर्वी हिस्से में लोग पूरे 9 दिनों तक देवी दुरगा की पूजा करते हैं और दशेहरा मनाते हैं, क्योंकि उस दिन देवी ने राक्षस महिशासुर का वद्ध किया था। एतिहासिक प्रिष्ट भूमी दशेहरा मुख्य रूप से हिंदू महाकाव्य रामायन से जुड़ा है। यहार राक्षस राजा रावण को हराने के बाद, भगवान, राम, उनकी पत्नी सीता और उनके वफादार भाई, लक्षमन की अयोध्या वापसी की याद दिलाता है। अयोध्या में उनकी वापसी चौधा साल के वनवास की पराकाष्ठा और धार्मिक्ता की जीत थी रावन को अक्सर, बुराई और एहंकार के अवतार की रूप में देखा जाता है भगवान राम द्वारा उनकी पराजय दुष्टता पर अच्छे मूल्यों की विजय का प्रतिनिधित्व करती है महत्व, पहला धार्मिक महत्व महकाविर रामायन में भगवान राम ने अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मन के साथ युद्ध के दस्वें दिन राक्षस राजा रावन को हराय था जिसे दशेहरे के रूप में मनाय जाता है इस जीत को बुराई और अधर्म पर धर्म, सत्य और धर्म की जीत के प्रदर्शन के रूप में देखा जाता है भारत के उत्तरी हिसों में दशेहरा भगवान राम के चौधा साल के वनवास के बाद अयुध्या लोटने और रावन पर उनकी जीत के प्रतीक के रूप में मनाय जाता है रावन का पुतला जलाना उत्सव का एक केंद्रिय हिसा है दूसरा सांस्कृतिक महत्व दशेहरा सांस्कृतिक और कलात्मक अभिव्यक्ति का समय है विभिनक शेत्रों में विस्तिर्त राम लीला प्रदर्शन आयुजित के जाते हैं जहां कलाकार नाटकों के माध्यम से भगवान राम के जीवन का चित्रन करते हैं भारत के कई हिस्सों में देवी देवताओं की मूर्तियों और चित्रों के साथ जुलूस सडकों पर संगीत और निर्थ के साथ निकाल जाते हैं जिससे सांस्कृतिक जीवन्तता बढ़ती है तीसरा प्रतीक वाद दशेहरे के दोरान रावन, मेघनाद और कुम्भकर्ण के पुतले जलाना बुरी शक्तियों के विनाश का प्रतीक है यह बुराई पर अच्छाई की विजय का एक द्रिश्य प्रतिनिधित्व है और गलत काम के परिणामों की याद दिलाता है चौथा नवरात्री महुत्सव दशेहरा नवरात्री उत्सव के अंत का प्रतीक है जिसमें नौ रातों की पूजा होती है विशेश रूप से देवी दुर्गा के विभिन रूपों का सम्मान किया जाता है ये रातें देवी और राक्षसी शक्तियों के बीच युद्ध का प्रतीक है जिसकी परिणती देवी की जीत में हुई पाच्वा सामाजिक और सामुदाइक जुडाव दशेहरा पारिवारिक और सामुदाइक समारोहों का समय है लोग जश्ण मनाने उपहारों और मिठाईयों का आदान प्रतान करने सामाजिक बंधन और एक्ता को मजबूत करने के लिए एक साथ आते हैं छटा क्रिशी महत्व भारत के कुछ हिसों में दशेहरा क्रिशी से जुडा हुआ है यहाँ फसल के मौसम की शुरुवात का प्रतीक है जिसमें आने वाले वर्ष में फलदाई फसल और सम्रिध्धी की प्रार्तना की जाती है सात्वा, शैक्षिक और कलात्मक्षोकेस पारंपरिक कला, संगीत और निर्थे रूपों को बढ़ावा देने के लिए स्कूल और सांस्कृतिक संस्थान अकसर दशेहरे के दौरान, कारक्रम, प्रदर्शनिया और प्रतियोगिताएं आयुजित करते हैं इससे देश की सम्रिध्ध सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने और आगे बढ़ाने में मदद मिलती है आठवा, वानिजिक और आर्थिक गती विधी दशेहरा आर्थिक गती विधियों को भी बढ़ावा देता है, खास कर खरिदारी और व्यापार के मामले में लोग इस्थानी अर्थि विवस्था में योगदान करते हुए नए कपड़े, उपहार और सजावट खरीते हैं नवा, आध्यात्मिक महत्व दशेहरा रामायन महकावे में चित्रित, धार्मिक्ता, सत्य और धर्म के मूल्यों की याद दिलाता है यह लोगों को अपने जीवन में इन सिध्धानतों को बनाए रखने के लिए प्रोचसाहित करता है अनुष्ठान और उत्सव पहला, राम लीला प्रदर्शन राम लीला नाटे प्रदर्शनों की एक श्रिंखला है जो हिंदू महाकावव्य, रामायन की पूरी कहानी का वर्णन करती है यह नाटक दस दिनों की अवधी में खुले मैदानों और मंदिरों में आयुजित के जाते हैं जिसका समापन दशेहरे पर होता है अभिनेता रामायन के पात्रों के रूप में तयार होते हैं जिनमें भगवान राम, सीता, लक्ष्मन और हनुमान केंद्रिय पातर होते हैं। प्रदर्शन अक्सर अभिनेताओं द्वारा राम और रावन के बीच युद्ध का चितरन करने के साथ समाप्त होता है। जिसके बाद प्रतिकात्मक रूप से रावन का पुतला चलाया जाता है। राम की जीत का प्रतीक है जब पुतले आग की लप्टों में खिरते हैं तो भीड आश्चर्य चकित होकर देखती है तीसरा देवी की पूजा उत्तर भारत में दशेहरा नौ दिवसिये नवरात्री उत्सव के अंत का भी प्रतीक है नौवे दिन जिसे महा नवमी के नाम से जाना जाता है देवी के सम्मान में विशेश पूजा आयू जित की जाती है कई परिवार मा दुर्गा और उनके विभिण स्वरूपों की मिट्टी की मूर्तियां स्थापित करते हैं और दशेहरे के दिन इन मूर्तियों को पानी में विसरजित कर दिया जाता है। चौथा, मिठाईया और उपहारों का वित्रण दशेहरा शुब कामनाओं और उपहारों के आदान प्रदान का समय है। लोग अपने दोस्तों और परिवारों से मिलने जाते हैं। उनके स्नेह के प्रतीक के रूप में मिठाईया और उपहार देते हैं। यहाँ बंधनों को मजबूत करने और खुशिया पहलाने का समय है। पाचवा, जुलूस कुछ क्षेत्रों में भव्वे जुलूसों का आयोजन क्या जाता है। इन जुलूसों में रथों या पालकियों पर देवी देवताओं की विस्तरित रूप से सजाई गई मूर्तिया रखी जाती है। भक्त और दर्शक इन जुलूसों को देखने के लिए सडकों पर कतार बद्ध होते हैं। जिन में अक्सर पारंपरिक संगीत और निर्थ प्रदर्शन शामिल होते हैं। छटा अनुष्ठानिक निर्थ गुजरात में नवरात्री उत्सव, गर्बा और डांडिया जैसे रंगीन निर्थियों के साथ मनाया जाता है। लोग हाथों में लाठिया, डांडिया पकड़ कर या ताली बजाते हुए सुन्दर और लैबध कदमों के साथ गोलाकार निर्थ करते हैं। ये निर्थ न केवल धार्मिक है, बलकि सामाजिक और सांस्कृतिक उत्सव का भी एक रूप है। साथवा, दशेहरा मेले कई स्थानों पर दशेहरे के मौसम में मेलों का आयोजन किया जाता है। ये मेले मनुरंजन और सांस्कृतिक गतिविधियों की एक विस्तरित श्रिंकला पेश करते हैं। जिनमें लोक संकीत, पारंपरिक निर्थि प्रदर्शन, खाद्य स्टॉल और विभिन्न केल और सवारी शामिल है। वे उत्सवों का केंद्र हैं और बड़ी भीड को आकर्शित करते हैं। दशेहरा एक बहु आया मीत्योहार है, जो धार्मिक श्रद्धा, सांस्कृतिक उत्सव और सामाजिक समारोहों को जोड़ता है। यह पूरे भारत में लोगों के दिलों में एक विशेश स्थान रखता है। और विशिष्ट रीती रिवास और परमपराएं एक क्षेतर से दूसरे क्षेतर में भिन्न हो सकती हैं, जो इसे बुराई पर अच्छाई की जीत का एक विविध और जीवन्त उत्सव बनाती है। भारत के विभिन भागों में दशेहर एक उत्सव। उत्तर भारत में दशेहरा उत्सव। और राम का अभिने करने वाला व्यक्ति एक एक करके पुतलों को जलाने के लिए तीर चलाता है। दशेहरा उत्सव। नवरात्री की हर रात लोग इखटा होते हैं और निर्त करते हैं। और यहां तक की इस अफसर पर बहुत सारी पृत्योगिताएं और शो भी आयुजित की जाते हैं। गाने आमतोर पर भक्ति पूर्ण होते हैं और निर्त शैली को गर्बा कहा जाता है। महिलाएं अपने सबसे अच्छे परिधानों में खूपसूर्ती से सजाए गए मिट्टी के बर्तनों को घेरती हैं और देरात तक निर्त करती हैं। कई जगों पर गर्बा देरात शुरू होता है और सुभा होने तक चलता है। दक्षिन भारत में दशेहराउत्सव। दक्षिन भारत में नवरातरी के दिनों को तीन देवियों की पूजा करने के लिए समान रूप से विभाजित किया जाता है। लक्षमी धन और सम्रिधी की देवी, सरस्वती, ज्यान और विद्या की देवी और दुर्गा शक्ती और ताकत की देवी। विशाम के समय अपने घरों और सीडियों को दियों और फूलों से सजाते हैं। मैसूर का दशेहरा उत्सव प्रसिद्ध है और इसे अपने ही अंदाज में धूमधाम से मनाया जाता है। दशेहरे के त्योहार से और भी कही कहानिया जुड़ी हुई हैं। कहानिया चाहे जो भी हो। भारत में त्योहार, परोपकार, शांती और प्रेम का संदेश देते हैं। यदि लोग पूरे वर्ष सुंदर और सार्थक संदेशों को ध्यान में रखते तो चारों और शांती और सदभाव होता। हालांकी भारत में त्योहार सभी भारतियों द्वारा मनाये जाते हैं चाहे वे हिंदु हों या किसी अन्य धर्म से संबन्धित हों त्योहारों के मौसम में भाईचारे की भावना देखने को मिलती है अंत में दशेहरा भारत में एक बहु आयामी त्योहार है जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। दिव्यता का जश्ण मनाता है और सांस्कृतिक और सामाजिक महत्व रखता है। यह चिंतन, नवी निकरण और सदगुन की विजय का जश्ण मनाने के लिए एक समुदाय के रूप में एक साथ आने का समय है।